जै जिनेंद्र जै भूलेना दूस्तों डिस्क्लेमर इसको पढ़ना अनिवारिया मेंडेटरिया मार्केट बंद 44,129 आप देखो टॉप पे जाके बैंक निफ्टी को बंद किया है टॉप पे जाके निफ्टी को बंद किया और कल है मन्थली एक्सपाइरी इसको क्या बोलते है शॉट कवरिंग क्यों शॉट कवरिंग हुई नंबर वन रिजन की एक्सपाइरी परसो होने की बजाए कल हो रही है ठीक है तो जो गिरावट करा आज देने वाले थे वह कल देंगे वरना आजकी गिरावट देने के बाद कल छुटी होती तो आज भी गिरावट रहता और परसों भी गिरावट रहेंके लस्ट रास्ट में थोड़ी सी रिकवरी आती थी देकिन यहां गेम इन्होंने चेंज किया चलिए मैं आपको एक एक करके समझा भी देता हूं तो यहां देखिए यह जो क्या बोलते हैं बुलिश अरामी ने ब्रेक आउट भी दे दिया यहां कि मार्केट तेज हो गया ठीक है इसके हिसाब से तो मार्केट तेज हो गया मैंने कल क्या बोला था आपको याद है कि यह इस वेज को टच करने के लिए मैक्सिमुम जा सकता है तो यह वेज को टच करने के लिए वापस से इसको कल अगर टच करता भी है तो कल का पॉइंट रहता है इसका अठारह हजार कि नौसुत थीस ठीक है अगर करता है लेकिन क्यूं नहीं करेगा वो भी समझाओंगा कल क्यूं बड़ा मंदी वाला दिन रहना चाहिए वो भी समझाओंगा तो पहले तो यह खली चार्ट देखले थे चार्ट में आज एक बुलिश केंडल बनिया और रिवर्सल का सिग्नल दिया मगर वेज का नीचे है और जो वेज का ब्रेकड़ॉन लेवल ठा है यह वाला एकजक्ली उसके नीचे क्लोसे लिए है यह वैजक्ली ब्रेकड़ून लेवल था आपता है देखसकतो है यह वाल यह धिस पॉटिकॉले जहां पे लिए करसर है वह था 816 है और 816 के साइद नीचे ही क्लोजिंग आई होगी देख लेते हैं येस 817 होई ठीक है 816 17 ये ये पर्टिकुलर लाइन तो इस जगा वापस लाके क्लोज क्या अब अगर टेकनिकल देखा जा तो यहां तक जाना इंपॉसिबल नहीं है तो यहां तक जाता तो नया ओल्टाइम हाई बनता एटीन नाइन फॉट्टी के आसपर्स एक पॉसिबलिटी यह दिखा रहा है ठीक है कि मैंने आपको बोला भी था यह ब्रेकडाउन के बाद एक बार इसको छूने जा सकता है एक कई बार बोला फिर यह रेली ऐसा ठीक है यानि कि यहां जाकर फिर ऐसे देगा और नहीं भी जा सकता है यह भी मैं बूल रहा हूं अब नहीं क्यों जा सकता है वह भी समझ लेता है कि इसके पहले हम लोग बैंक निफ्टी भी लगा लेते हैं यहां पर क्या बूलिश एक ही दिन में सारा काम तमाव कर दिया से देखा ना हमने कि आज साल आने रिवर्सल दी मगर देखो आप 10 यह में का जो ब्लेकडाउन दिया उसका प्रिवेस केंडल था 44212 तो पहला हमारे स्टॉप लोस यही बनता था 44212 के उपर की क्लोजिंग तो यह कता ही अभी पॉसिबल नहीं है अब इसके उपर क्लोज करना ठीक है 44212 यह कौन सी कंडल का हाई है इसको नोट कर ली जाए यह है 14 चैकी और हमने अल्रेडी अल्टाइम हाई बनाया 44498 का यहां पर 83 दिखता है लेकिन 498 है तीस माई को करेक्टर ना है नहीं 498.60 दिखी रहा सही है तो यह अभी भी अपने ओर टाइम हाई से बहुत दूर है पहली बात इसमें बहुत बड़ा पॉइंट आपको मैं दिखाने वाला हूं इसको ठीक कर लेते हैं 20 कर लेते हैं इसको यहां पर सब गेम दर बड़ा हुए इसको अब जो बात समझने लाइक है वो यह है खाए बैवेट एक मट यहां पर भी बैवेट लगाले देखाने आज इसने क्या सिगनल दिया आज वापस से 10 एमें 20 एमें के उपर है डेली में मगर आप देखो तो यह जो ब्रेकडाउन किया था अब इसी को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं यानि कि त्री आवर्स में करें एक दिन में सवा छे गंटा ट्रेड होता है तो त्री आवर्स में क्या पोजीशन है उसको देख लेते हैं अगर वहां चेंज हो गया है नहीं सोरी फोर आवर्स में त्री आवर्स में वहां पे अभी भी क्वंटी एम है आठ सो चार पे और यह साथ सो चुरानमें पे तो पहला एक कंडिशन के है कि फोर आवर्स में अभी भी जो सबसे पहले वाला जो सबसे बड़ी कंडल होती है वन डे के पहले की वह फोर आवर्स होती है तो फोर आवर्स इस दर मोस्ट इंपोर्टेंट कंडल आफ्टर डेली केंडल वहां पे नहीं किया और यहां पे एक ही दिन में इसने कितनी बड़ी मूव देखे यह सब कर दिया अब अगर यहां पर हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो आपको एक चीज दिखाई देदेगी जो मैं दिखाना चाहता हूं मतलब अभी भी रेजिस्टेंस बिल्कुल बरकरार है कौन सा टॉप से लेकर हम यहां पर यह दो पॉइंट मैंने चुआ इसको मैं आपको इन्वेस्टिंग में ज्यादा क्लियर दिखा देखा हूं यह था बैंग निफ्टि का टॉप यहां पर रेड कलर की लाइन ड्रॉप करूँगा आपको क्लियर दिखाई देखा हूं यह था बैंग निफ्टि का टॉप इधर से मैं सेकेंड टॉप पर टच करता हूं ठीक है और इसको लेकी जाता हूं तो जब तक देखिए चाहे यह लाइन कहां पर आ रहे है यह आ रहे है 307 में हमारा ओल टाइम हाई कितना है 44,498 कब बना था 30 माई ठीक हा यह है वो हाई और सेकेंड टॉप बना था 44,459 44,459 यह बना था 8 जून को यह दोनों पॉइंट को मैं टच करके एक ट्रेंड लाइन कीश रहा हूं तो यह ट्रेंड लाइन क्या बोलती है अभी भी जब तक हम 308 के उपर क्लोज नहीं करते हैं तब तक हम इसका ब्रिक आउट नहीं मान सकते हैं 44,308 जो कि मुझे इंपोसिबल क्यों लग रहा है वह भी बता देता है लेकिन फिलाल आप यह फीगर को नोट कर लीजे यह सारी दुनिया का stop loss होना चाहिए closing basis सारी दुनिया का target हो ही है 41,500 सारी 42,600 41,500 40,000 और इवन 38,800 अभी समझाओंगा के करके लेकिन पहले इतना समझ लीजे तो पहले तो आपको दिखा दिया कि resistance क्या है यह resistance है यह लाइन थोड़ा सा और इदर जाएगी 308 के जगा यह क्या हो जाएगा तो चार सो बन रहा क्या 371 बन रहा भाया लाइन ड्रॉप करने में 44 370 ठीक है यह हो गया ब्रेक आउट का लिए ठीक है अब अगर मैं यहां पर एक नीचे सपोर्ट की भी ऐसी कुछ लाइन ड्रॉप कर लेता हूं जो की हमको यह बता दे कि कौन सा लेवल टूटने के बाद इसमें बैंकर गिरावट आ सकती है यह रिसेंट तीन बॉटम है यह रिसेंट के तीन बॉटम है एक यह वाला बॉटम यह वाला बॉटम और यह वाला यानि कि नीचे में इसको बड़ा सपोर्ट का मिलेगा इधर यह लेवल आता है 42 43 290 43 300 43 यह लेवल आपको फ्राइडे तक दिख जाना चाहिए इसी फ्राइडे तक कल एक्सपाइरी है परसो छुट्टी है दो दिन में यह लेवल आपको दिखेगा 43 300 और मेरा मानना 42 800 से लेके 42 600 तक भी दिख सकता है यह मेरा परस्नल टार्गेट है दो दिन में क्यों दो दिन में आप सुचो गया और यह और यह और तो क्या पागल जैसा बात कर रहा तो पागल जैसा तो नहीं कर रहा हूं मैं आपको रिजन समझाता हूं आज एक तो तो जिसको शॉर्ट कवर करना था उसको करना ही था क्योंकि कल एक्सपाय रिया है तो वह आज की डेट में खीच के कवर कराया गया अब अगर कल इसके ऊपर निकल जाए तो हम मान सकते के बहुत दम एस्ट्रेली में ठीक है कि दूसरा आप देखो यह जो टैनिये में के नीचे टैनिये में इतने दिन चलाने के बाद जब नीचे आया तो यह आज जो गुमा यह माइनर सा गुमा साथ पॉइंट इस नॉटे अगर दोसो पॉइंट भी बैंग इफ्टी गिरता तो यह वापस से टैनिये में नीचे आ गया तो यह एक चाल खेली गई है अगर यह चाल नहीं खेली गिए तो कल इसके ऊपर क्लोज करा देगा 371 कोई बड़ी बात नहीं जब 100 कितने पर क्लोज किया है कितने पर किया है 121 पर तो बाई 250 पॉइंट ही तो खाली और भगा के क्लोज करना कोई बड़ी बात नहीं है और तेजी से केंडल बनाए कल का दिन बहुत वाइटल रहेगा अब क्यों मैं इसके बार में बोलनों कि कल एक बड़ी गिरावट इसलिए हो सकती है क्या किया इन थोड़ा से इसको ध्यान दिजेगा मैंने पूरी लाइफ में इतना बड़ा चेंज ओप ओपन इंट्रेस्ट 0.84 से 146 पूरी लाइफ में साय एक या दो बार दिखाए इतना बड़ा एक ही दिन में MR, PCR को चेंज होते हुacements, 0.84 से सीधा कल का PCR ? 84 previous open interest PCR के कल का था 0.84 और आज लोग्स क्लोज हो रहा है 1.46 इतना ड्रास्टिक चेंज मतलब कल ऐसा दिन भी हो सकता कि कल एकी दिन में 1000.22 गिर जाए एकी 1000. एकी दिन में एकी दिन में यह इसकी प्रोबिबिटी इतना ड्रास्टिक चेंज एकी दिन में PCR में वो भी ऐसे मार्केट में जहां रेंज बाउंड मार्केट कंटीनू चल रहा है यह एक तरह से ट्रैप होता है ट्रैप होता है क्योंकि यह काफी दिन से क्या कर रहे थे देखिया अब इसी पॉइंट को बहुत ध्यान से समझेगा यह दुनिया कोई चैनल आपको यह पॉइंट तो नहीं बाता सकते जो मैंने अभी डिटेल में समझाया एक मिल वापिस कल कहां था PCR 0.84 आज एक ही दिन में कितने पॉइंट की छलाग मराया PCR ने कौन सा करेंट सी शीरीज का PCR 0.84 से 1.46 यानि कि 50 बेसिस पॉइंट तो यह हो गया 0.62 का PCR में एक ही दिन में चेंज है 0.62 इतना बड़ा चेंज तब हो सकता है या तो बैंक निफ्टी यहां से कुछ 46,000-47,000 जाने वाला ठीक है ऐसा कुछ इसका एम है इमीडियेटली जाने का तब यह इतनी बड़ी जंप लेता है वर्ना शॉर्ट्स वर्ना इसने ऐसा क्यों किया यह समझते है अब मैं यहां पर आपको कुछ दिखाता हूँ आज की केंडल को अगर आप भूल जाओ आज की केंडल को ठीक है जो आज शॉर्ट कवरिंग तो पिछले पिछले कुछ दिनों में यह बड़ी गिरावट आई थी और यह गिरावट आई थी कि ज्यादा तर केंडल आप देखते जाओ मैं पिछले एक दो तीन चार पाँच दस 15 दिन का मुवमेंट लिए तो पिछले 15 दिन की मैं मुवमेंट इसमें कैप्चर करता हूं including today. ठीक है? 1 candle red, 2 candle red, जहन दीजेगा, बहुत जहन दीजेगा, 3 candle red, 4 candle red, 1 green, 4, 1 score हुआ अभी, अभी कितना हुआ? 4, 1, 5 candle red, 6 candle red, 1 green, 6, 2 score हुआ है. साथ केंडल रेड एक ग्रिन सेवन थ्री स्कोर ठीक है पंदरा केंडल की बात कराऊ एक दो तीन चार ग्यारा केंडल रेड और आज वाली को लेके चार केंडल ग्रिन इन पंदरा दिन में हाई क्या था ये वाला ठीक है ये था 44,459 44,459 वो भी रेड कंडल से ही बना था तो आज ये 44,121 पे प्रेट लोज हुआ है और हाई कितना बनाया हाई कितना बनाया हाई बनाया इसने 194 211 स्पास तो 44,200 पहुँच गया पंदरा में से 11 केंडल रेड है चार केंडल ग्रीन है उसमें भी जो ग्रीन बनी है वो सारी 44,000 नीचे की क्लोजिंग है एक दो तीन आज एक ही दिन में फॉर्टी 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 दो सो छुवा दिया है ना चौथी केंडल में और 121 पे क्लोज कर दिया तो यह क्या हुआ क्योंकि यह पंदरा दिन से ट्राई कर आ था कि एक रेंज में में रखू और मार्केट में जितने पुट वाले या शौटर से वो निकल जाए था खार के पंदरा दिन की अगर आप मुवमेंट देखोगे अगर यह नीचे के लेवल्स में अटा दू तो कुछ ऐसा मुवमेंट है 500-700 पॉइंट का मुवमेंट है टोटल पंदरा दिन में बैंक निफ्टी में कि नीचे के लोज को अटा दू मैं तो इन इन सपोर्ट से एक ट्रेंड लाइन ड्रो करूँ तो इतना ही मुवमेंट में इसने आपको हिला के रख दिया और आपको दिखा दिया कि मार्केट गिरने वाला नहीं है और आज इसने क्या कि इन सब को अटाओ तब तो मैं इसके नीचे जाऊंगा इनको हटाने के लिए इतनी बड़ी एक रेड केंडल बनाया आज ग्रीन केंडल बनाया जिसका लोग है 6.96 ध्यान दीजेगा और 194 का हाई यानि की 500 पॉइंट की आज केंडल बनाया एक ही दिन में 500 पॉइंट की केंडल हाई और लो में आज का डिफरेंस है एक ही दिन में अब हम देखते हैं इसके पहले वाले केंडल में क्या था 773 हाई 541 लो कितना कितना पॉइंट का वाद 230 पॉइंट की एट 24 हाई 519 लो 300 कॉइंट की 44 0 42 हाई 43 663 लो 380 की तो आज सीधा 500 पॉइंट की एक कंडल बनाया लो से हाई में तो यहां क्योंकि नह款 ब्हुत दिन हो गये कोंसलीडेशन जोन में बहुत दिन हो गये अगर आप इसको एक Grow बाक्स भी बनालो तो यह बहुत दिन होने के बाद क्या होता है इनसान ठक जाता है गिरी नीरा गिरी ना अब इतने दिनों में कितनी बार आपके पूट गल गए होंगे आप सुचू या कॉल भी गल गए होंगे अगर किसी ने 45,000 का कॉल भी लिया कि वह यह तेजी होगी पहले की पंद्रा केंडल देखे तो आराम से दो अजार पॉइंट से ज्यादा का मुवमेंट देता है तो आज का 99% शौट कवरिंग कराई गई है सबसे और कल यह बुरी तरफ बुरी तरफ पे लेंगे मार्केट नीचे की तरफ और उसका सबसे मुख्या रिजन क्या दिस इस दे मोस्ट वेलिड एंड इंपोर्टेंट रिजन फ्रम जीरो पॉइंट पॉइंट फॉर मनी कंट्रोल पीसियार जंप्ट तू 1.46 अला कि कल एक्सपारी यह इसकी कोई लेना देना नहीं है कल इस पीसियार का लेकिन इसलिए लेना देना है क्योंकि end of the day 1.46 पे बंद हो रहा है ठीक है यह इन दिनों का हाइस्ट पीसियार है इन दिनों का पिछले 2-3 महिने का यह हाइस पीसियार है बैंक निफ्टी के अब आ जाते है इसी पर एक और चीज देखते हैं अब यहां पर हम निफ्टी में देखते हैं क्या हुआ अला कि निफ्टी तो भी अपने हाई से निफ्टी तो चलो बड़ी मोवमेंट दिया भी नहीं कि फिर भी निफ्टी भी देख लेता है कि निफ्टी इस वैज को तोड़ने के बाद एक दिन फॉलॉअप केंडल बनाया कल बुलिश रामी बना के आज वापस 10 EMA के ऊपर क्लोस किया अब कल टेक्निकली निफ्टी को 10 EMA के नीचे क्लोस करना चाहिए 10 EMA है इसका 738 39 इसके नीचे कल क्लोस आना बहुत जरूरी है अगर वर्ना यह इसको छू के ही गिरेगा और यह लेवल आता है 934 के आश्पास फिर गिराए टिक है निफ्टी में आप देखो एक रेंज बाउंड मॉम्मेंट कितने दिन से हो रहा है 2,2,4,2,6,2,8,2,10,2,12,2,14,2,16,2,18,20,20,20 दिन से रेंज बाउंड मॉम्मेंट हो रहा है एक रेक्टमूलर बॉक्स बना सकते हो आपस को ना तो यह डिस्ट्रिबूशन फेस ही है लेकिन बहुत लंबा चल गया 22 दिन चल गया तो यहां कुछ ऐसा नहीं हुआ है कि जो आपको डर लग जाए क्योंकि अल्रेडी हम आज मंगल है हम थस्डे को कहां पर थे 8.86 से हम गिरे थे तो अभी तो हम थस्डे वाला लेवल पर ही नहीं पहुचे ठीक है इस लेवल को काट के क्लोज करेगा तब ही जाके कुछ इसमें होगा ठीक है यह राउंडिंग बनाया जरूर है लेकिन ऐसा भी होते हुए कई बार देखा गया है कर बेर निफ्टी तो भीया मैंने भी आज लिया पूठ जूट नहीं बूल लेकिन मैं यहां पर एट चीज देखना मुझे कि निफ्टी में क्या हुआ अब निफ्टी में आप देखो PCR 0.93 था करो 0.93 वह भी 1.21 पर आ गया है तो इसने कितना पॉइंट का जम दिया 0.28 पैसा गया ठीक है 0.93 से यह 1.23 ओवरवाट के तरफ चला गया है जब रेंज मांग मार्केट रहता है लेकिन बैंग निफ्टी में क्या हुआ 0.84 से 1.46 कल बैंग निफ्टी मुझे ऐसा लगता सच बताऊं कि हजार पॉंट से भी ज्यादा भी गिर सकता 800 से लेके 1000 पॉंट मुझे लगता कल का दिन है बैंग निफ्टी का गिरावट का सुबह 100 पॉंट उपर भी मिल सकता है इसकी भी गुंजाय से लेकिन कल दिन इतना बड़ा है बैंग निफ्टी के लिए आप सोच नहीं सकते as per this निफ्टी में 93 से 121 गया यह 84 से 1.46 चला गया भाई साब यह ब्योंड इमेजिनेशन है चले अब हम यहां पर एक और चीज़ देखते है कि आपस्ट्रा में क्या पोजिशन है आपस्ट्रा और एक बार विक्स भी मैं जरूर देखना चाहूंगा कि विक्स के क्या हल चाल है इंडिया विक्स मैं कई बार भूल से अमेरिका वाला विक्स देख लेता हूं विक्स टाइप करके अज इसलिए मैं टाइप करोंगा इंडिया विक्स ठीक है तो आप देखो विक्स को देखो आप ब्याँ मुझे तो हसी आ रहे है इस विक्स को देख लिए चार्टी खोल देते हैं चार्टी खोल देते हैं ठीक है लिक्स में ट्रेंड लाइन भी ड्रो कर लिए जाए कि कौन सी क्लोजिंग के बाद यह बड़ी गिरावर्दी यह हो गया एट फिगर और यह हो गया शौटर टर्म ट्रेंड लाइन इसके उपर भी क्लोज दिया तो एक बार है इतना प्रेंट आता है 11.40 के उपर क्लोज किया तो पहला संकेत आएगा मन्दी का 11.40 के उपर लाइन चार्ट बोलते है इसको यह केंडल स्टिक चार्ट नहीं है मैं केंडल स्टिक भी लगा सकता हूं आपके लिए तो वह लाइन चार्ट था लाइन चार्ट इसलिए यूज करता हूं मैं कई वार खली उसमें क्लोजिंग के डाटा आते हैं और कुछ नहीं आते हैं ठीक है क्लोजिंग कहां पर हुई बस वही तो आप देखो कितने दिनों से विक्स बड़ा नहीं है जब कि उस समय विक्स कहां चला किया था अगर आप देखोगे जब वह फॉल आई थी विक्स को देखो आप विक्स का ट्रेंड अगर देखोगे 2020 से अगर मैं निकालू यहां पर विक्स था वह यहां पर खड़ा तो इतना कमफ़र्ट आ गया मार्केट में अब देखो यहां का विक्स यहां आगया अब क्या आपको लगता कि इसके नीचे विक्स जाएगा पॉसिबल नहीं है बॉस इसमें बड़ी गिरावट आने का सिगनल यह भी दे रहा कि एक बड़ी उच्छाल इसमें आनी है जो कि इसको कही ने कहीं यहां तक तो जरूरूर लेखे लिए शरक्वाटों आदय दो सक्ती है तो यह भी एक सिगनल दे रहा है हलाकि विक्स नीचे रहने का मतलब रिलेशन के साबसे इसको देखा जाता है बहुत रेर केस में निफ्टी भी बढ़ता है और विक्स भी बढ़ता है वह भी होता है लेकिन वह कम होता है जनरली निफ्टी बढ़ता है तो विक्स गिरता है इंडिया विक्स गिरता है और निफ्टी गिरता है तो इंडिया विक् विक्स देखे कैसे भागा उपर यहां चल रहा था हो मार्श में यहां से विक्स उस समय भी 12-13-14 पर चल रहा था और कहां भाग गया 88-89 तक चल रहा गया फियर उस समय कैसा आया था बजार में चलिए यह भी हो गया तो मैं अपना व्यू दे चुका हूं कल हमारी नेक और अब 10 जुलाई में ज्यादा दिन नहीं बचे अब मेरा भी टेस्ट स्टार्ट हो गया कि भाईया जून पूरा खतम हो गया ठीक है अब मैं एक और इंपोर्टेंट चीज इस वीडियो में देखना चाहता हूं कि भाईया यह जो तेजी है इसको केंडल कितनी बन गई यह देखिए यह है बीस मार्च का बॉटम शूला आट्सो अट्थाइस कितना शूला आट्सो अट्थाइस एक कंडल दो तीन चार पांच छे अगर हम इन छे को छोड़ दे क्योंकि वापस से रिवर्सल है तो यहां से गिनना चीए हमको एक दो तीन चार पांच छे साथ दो नो दो ग्यारा तिन चोड़ा तिन सत्रा तिन बीस चौबिस अट्थाइस बत्तिस चत्तिस चालीस चोंवालिस अर्थालीस बावन चपन एक सट कंडल हो गई है मार्केट यहां से एक सट कंडल हो गई आज की लिए के सिक्स्टीवन कंडल सिक्स्टीवन ट्रेडिंग डेज हम यहां से गिन सकते हैं और अगर इंच है कंडल को देख लो जो तो 67 कंडल हो गई है आज तक का इतियास है 65 कंडल से ज्यादा कोई भी ट्रेंड चलता नहीं है उसके बाद एक सिग्निफिकेंट तेजी या मंदी आती है 5-7 पर्षेंट का करेक्शन जरूर आता है उसके बाद कोई भी ट्रेंड चल रहा हो यह इससे ज्यादा आज तक आप चेक कर लीज़ें सारी रेली उसमें एक करेक्शन जरूर 5-7 पर्षेंट का दिया होगा उसके बाद ही वह चेंज होगा तो जर्जे को मारा तो वहां तक अगर हम 3 केंडल को माइनस कर दें इन 3 केंडल को अगली 3 केंडल को ठीक है आज की और 2 केंडल को इस लो से लेके इस हाई तक इसने 64 केंडल बना दी तेजी की अब टेक्निकली 18887 माइनस 5 पर्षेंट 18886 का हाई बनाया था इसने थेस्टेगो इंटो 5 पर्षेंट 944 माइनस 18886 का 17941 तो एट एनी कॉस्ट आएगा यह मान लीजे क्योंकि 64 डेज हो चुके है अगर हम अभी की यह तीन केंडल को छोड़ दे इस लो से इस हाई के बीच में अब आज हमारा पास दिन कितने बचे दस जुलाई जैसे मैंने बोला तो दस जुलाई तक यह 17941 तो आना ही चाहिए 17941 दिन ज्यादा से ज्यादा आठ या नो दिन होंगे ज्यादा से ज्यादा मुझे लगता है चलो एक कल का दिन बचा एक फ्राइडे का दिन बचा दो दिन ठीक है जून में जून में दो दिन बचे जुलाई में तीन तरिक से स्टार्ट होगा साथ तरिक से तो यह हो गया दो पांच साथ एक आठ दिन बचे दस जुलाई आने में दस जुलाई आने में आठ ट्रेडिंग डेज बचे हैं एट ट्रेडिंग डेज इसका मतलब कल वाला दिन तो बहुत ही वाइटल है जो मैं हजार पॉंट की बात करा हो कल होगा ऐसा कुछ एट ट्रेडिंग डेज बचे हैं दस जुलाई को हम 11 जुलाई माल लेते चलो तो नौ ट्रेडिंग डेज बचे हैं नौ ट्रेडिंग डेज में अगर मैं 17 940 भी लाता हूं तो मुझे आज के 812 से इसको 900 पॉंट के असपस गिरना परता है और मुझे लगता है इससे ज्यादा गिरेगा चलिए जै जिरन्दरा जै भोलें